तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो के अंदर आप देख सकते हो कि भाई मेरे पास यहाँ पे दो तरह की राइस लाइट है, एक ब्लैक कलर की और एक व्हाइट कलर की। तो ये जो ब्लैक कलर वाली राइस लाइट है फ्रेंड, ये 40 मीटर की है और ये जो व्हाइट कलर वाली राइस लाइट है ये हमारी 50 मीटर की है। तो देखिए फ्रेंड, इन दोनों राइस लाइट के अंदर क्या होता है कि कुछ इस टाइप का हमारा बॉक्स लगा होता है। अब कुछ लोग इसको कंट्रोलर भी बोलते हैं, कुछ लोग चेस्टर भी बोलते हैं और कुछ लोग इसे डिब्बी भी बोलते हैं। बाकी आप मुझे कमेंट करके बताओ कि आपके एरिया में इसको क्या बोला जाता है। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपकी राइस लाइट के अंदर ये डिब्बी लगी हुई है और बाई चांस ये डिब्बी खराब हो गई है, जल गई है या गुम हो गई है, आपको नहीं मिल रही है, तो किस तरीके से आप बिना डिब्बी के अपनी राइस लाइट को दोबारा से यूज कर सकते हो। फिर चाहे आपकी राइस लाइट के अंदर पांच वायर हो, चार वायर हो, दो वायर हो, सभी के कनेक्शन में आज की वीडियो के अंदर आपको फुल डिटेल से स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा डायग्राम के साथ में। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से और पूरा देखना, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो देखिए फ्रेंड, ज़्यादातर लोगों को ये पता है कि बिना डिब्बी के किस तरीके से राइस लाइट को हम डायरेक्ट जला सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोगों को कंफ्यूजन ये है कि देखो कुछ लोगों की राइस लाइट के अंदर क्या होता है कि तीन वायर है, कुछ लोगों की राइस लाइट के अंदर पांच वायर है, कुछ लोग बोलते हैं सर हमारी राइस लाइट के अंदर छह वायर है, तो वहां पे वो कंफ्यूज हो जाते हैं वायर को लेके। तो आज की वीडियो अगर आपने ध्यान से देख ली ना तो ये वायर वाला तो फंडा ही खत्म हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि ये जो हमारी राइस लाइट होती है ना, इसकी वायरिंग को सबसे पहले आप समझो, क्योंकि अगर आपने इसकी वायरिंग को समझ लिया ना, फिर तो जी आपकी राइस लाइट के अंदर हजार वायर होंगी ना, तो भी आप बड़े आराम से उसके अंदर कनेक्शन कर लोगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, कनेक्शन को आप बिल्कुल ध्यान से देखना, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो देखिए फ्रेंड, ये जो हमारे पास राइस लाइट है, इसके अंदर टोटल यहाँ पे देखिए तीन वायर है और ये जो व्हाइट वाली राइस लाइट है इसके अंदर टोटल हमारी चार वायर है। और यहीं पे सबसे ज्यादा लोगों को कंफ्यूजन होती है इस लाइट को डायरेक्ट करने में, क्योंकि पहले की जो राइस लाइट आती थी ना फ्रेंड, उसके अंदर पांच पांच वायर होती थी, किसी किसी राइस लाइट के अंदर छह छह वायर होती थी और उसी में लोग उलझ जाते हैं और फिर उनको समझ में नहीं आता। तो इस चीज को बिल्कुल ध्यान से देखना, सब कुछ आपकी प्रॉब्लम सारी सोल्व हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये जो हमारी राइस लाइट है, इसके अंदर ये जो आप एलईडी देख रहे हो, ये सारी की सारी एलईडी हमारी सीरीज में जुड़ी होती है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैं बना रहा हूँ, ये हमारी एक वायर है और इसके अंदर हमारी एलईडी कुछ इस तरीके से सीरीज में लगी हुई है, कुछ कुछ दूरी पे हमारी ये इस तरीके से एलईडी यहाँ पे सारी सीरीज में जुड़ी हुई है। उसके बाद एक वायर और है, उसके अंदर भी हमारी इसी तरीके से सीरीज में एलईडी जुड़ी हुई है, सेम इसी तरीके से। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पे हमारी कुछ एलईडी यहाँ पे जुड़ी हुई है, ये भी हमारी सीरीज में है। उसके बाद इसी राइस लाइट के अंदर देखिए एक वायर ऐसी है जिसके अंदर आपको कोई भी एलईडी जुड़ी नहीं मिलेगी। ये शुरू से एंड तक जाके इस तरीके से ये जो तीनों पॉइंट है इस तरीके से आपस में जुड़े होते हैं, जो कि मैं अभी आपको दिखाऊंगा भी इसके अंदर किस तरीके से जुड़े होते हैं। ये यहाँ पे देखिए फ्रेंड, कुछ लोगों का मानना ये है कि जिस राइस लाइट के अंदर इस टाइप का बॉक्स लगा होता है, अगर हम बिना बॉक्स के इस राइस लाइट को जलाएंगे तो ये लाइट उसी टाइम जल के हमारी खराब हो जाएगी। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है फ्रेंड, जिस भी राइस लाइट के अंदर इस टाइप का आपको बॉक्स देखने को मिले उस rice लाइट को आप बिना बॉक्स के चला सकते हो। इस बॉक्स का सिर्फ एक ही काम होता है कि ये जो हमारी rice लाइट के अंदर एलईडी लगी होती है, इनको ये अलग-अलग डिजाइनिंग से ब्लिंकिंग करवाता है, बस इतना ही काम होता है हमारे इस बॉक्स का। ऐसा नहीं है कि ये एसी करंट को डीसी बना के देता है तब ये हमारी लाइट काम करती है, या फिर ऐसा भी नहीं है फ्रेंड कि ये वोल्टेज को कम करके हमारी लाइट को देता है तब ये लाइट काम करती है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप इसे डायरेक्ट भी जलाओगे तब भी ये जलेगी, बस आप कनेक्शन सही तरीके से करो। बॉक्स का काम इतना ही है कि ये जो इसके अंदर आठ मोड दे रखे हैं, आठ तरीके से ये अलग-अलग लाइटों को ब्लिंकिंग करवा सकता है, बस इतना ही इसका काम है। अब यहाँ पे देखिए इसके कनेक्शन कैसे करने हैं। अब यहाँ पे देखिए जैसे कि यहाँ पे टोटल हमारे पास तीन वायर आ गई। अब हमारे पास जैसे कि ये है एसी सप्लाई की दो वायर है और यहाँ पे तीन वायर है, तो इसके कनेक्शन कैसे करेंगे, यहीं पे काफी सारे लोगों को कंफ्यूजन हो रही है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अपनी rice लाइट के अंदर सबसे पहले ये देख लेना है कि जिस राइस एलईडी लगी है उनको अलग कर लेना है। जैसे कि ये मेरे पास rice लाइट है, ठीक है, इसको मैं थोड़ा सा लंबा खींच लेता हूँ। इसके अंदर क्या है फ्रेंड कि इस तरीके से हम देखेंगे, जैसे कि ये हमारे पास rice लाइट है, इसके अंदर एक वायर के अंदर एलईडी लगी है। इस तरीके से हम देखिए, ये देखिए दूसरी हमारी एलईडी है, इसकी वायर को हम देख लेंगे, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पे हम दूसरी वायर को देखते हैं। ये चीज बस आप कर लोगे तो आपको कुछ भी इसके अंदर करने की जरूरत नहीं है। जैसे कि एक वायर ये है, इसके अंदर एलईडी लगी है, और एक वायर ये है, इसके अंदर एलईडी लगी है, और ये जो तीसरी वायर है फ्रेंड, इसके अंदर कोई भी एलईडी नहीं लगी हुई है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, जिस वायर के अंदर हमारी एलईडी लगी है उसको एक साथ में इस तरीके से जोड़ लेना है, ठीक है। एक साथ वायर को जोड़ लिया तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड टोटल हमारे पास अब दो वायर बची है और इसको हम डायरेक्ट सॉकेट में लगा सकते हैं। समझ में आ गया, दो वायर होगी और अभी मैं आपको लगा के भी दिखाऊंगा। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड एक rice लाइट और है मेरे पास। अब इसके अंदर क्या है, टोटल हमारी चार वायर दे रखी है। तो इसके अंदर आपको देखना पड़ेगा क्योंकि सभी rice लाइट के अंदर अलग अलग सिस्टम होता है। तो इसके अंदर क्या है, देखिए एक बार तो हमें ये मिल गई, अंदर एलईडी लगी हुई है, और दूसरी वायर को देख लेते हैं। तो दूसरी वायर देखिए इसके अंदर हमारी यहाँ पे एलईडी लगी हुई है, और ये जो इसके अंदर दो वायर है ना फ्रेंड, इसके अंदर कोई भी एलईडी नहीं लगा रखी। इसके अंदर क्या था कि इसके अंदर दो वायर के अंदर एलईडी लगी हुई थी, एक वायर हमारी खाली थी। तो इसके अंदर भी कुछ भी नहीं है। इस तरीके से आपको क्या करना है, दोनों वायर को अलग अलग इस तरीके से, जैसे कि इसके अंदर हमारी एलईडी नहीं लगी, इसको हम एक साथ इस तरीके से जोड़ लेंगे, ठीक है। और इन दो वायर के अंदर एलईडी लगी है, इनको हम एक साथ में जोड़ लेंगे इस तरीके से, एक साथ में मैं बांध रहा हूं इस तरीके से। ये हमारी दो वायर बन गई और इसको हम सॉकेट में लगा सकते हैं। और कुछ केस में ऐसा भी होता है फ्रेंड, जैसे कि यहाँ पे है, मान लीजिए टोटल हमारी पांच वायर होगी, तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से, यहाँ पे कुछ केस में ऐसा भी होता है कि यहाँ पे भी एलईडी लगी हुई है इस तरीके से, ठीक है, यहाँ पे भी ऐसे एलईडी लगी है। तो ये लास्ट में इसी तरीके से इसके साथ में ज्वाइंट हो जाएगी। तो इसके अंदर भी वही सेम चीज है, इसके अंदर आपको तीनों वायर को एक साथ जोड़ देना है और ये हमारी अलग ही रहेगी। कुल मिला के आपको ये देखना है कि जिस वायर के अंदर एलईडी लगी है उनको हम अलग कर लेंगे। बेशक आपकी rice लाइट के अंदर दस वायर हो, एलईडी वाली वायर को अलग कर लेना है, वायर के अंदर एलईडी नहीं लगी उसको अलग कर लेना है। बेशक दो वायर हो, तीन वायर हो, चार वायर हो, उन सभी को आपको अलग कर लेना है। तो इस तरीके से ये चीज आपको अच्छे से समझ में आ गई। अब यहाँ पे चलिए अब इसको हम जला के देखते हैं कि भाई ये जलेगी कि नहीं जलेगी। तो चलिए हम इसको प्रैक्टिकल करके देखते हैं। तो ये मेरा मेन एक्सटेंशन बोर्ड है, तो यहाँ पे मैं पहले ऑन कर लेता हूँ स्विच को। तो यहाँ पे देखिए सप्लाई आ चुकी है। अब यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया था फ्रेंड, उसी तरीके से देखिए यहाँ पे दो वायर है जिसके अंदर हमारी एलईडी लगी है, इसको मैंने एक साथ किया है और इसके अंदर देखिए हमारी एलईडी नहीं लगी, इसको हमने अलग किया है। तो यहाँ पे देखिए मैं इस तरीके से अब आपको जला के दिखाऊंगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि ये लाइट हमारी बिल्कुल बढ़िया तरीके से जल रही है। और वीडियो के अंदर आपको लग रहा होगा कि भाई ये ब्लिंकिंग कर रही है, लेकिन ऐसा है नहीं, क्योंकि मेरे ऊपर वाली लाइट जल रही है इसलिए आपको ऐसा लग रहा है। ये देखिए मैं लाइट को बंद करके भी आपको दिखा दूं तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि अब ये जो लाइट है कंटिन्यू जल रही है। तो इस तरीके से कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। बस इसके अंदर ये रहेगा कि इस तरीके से अगर आप चलाओगे बिना बॉक्स के इस लाइट को जलाओगे तो यहाँ पे ये जो लाइट है सारी की सारी हमारी कंटिन्यू जलेंगी, बस इतना फर्क है। अगर इसका बॉक्स आप लगाओगे तो इसमें आठ दस तरीके के जो भी फंक्शन दे रखे हैं उस तरीके से लाइट जलेगी, और डायरेक्ट जलाओगे तो सारी एलईडी हमारी सिर्फ कंटिन्यू जलेगी और कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये इस तरीके से देखिए मैंने आपको बता दिया। इसी तरीके से चलिए इसको भी हम देख लेते हैं। तो इसकी वायर भी मैं आपको जला के दिखा रहा हूँ। यहाँ पे इस तरीके से मैंने इसको लगाया तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये लाइट भी हमारी बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रही है और इसके अंदर भी ब्लिंकिंग नहीं हो रही। लाइट को मैं बंद करके आपको दिखा दूं तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये लाइट भी हमारी कंटिन्यू काम कर रही है। तो इस तरीके से फ्रेंड मेरा कहने का मतलब ये है कि इस लाइट के अंदर सिंपल सा फंडा ये है कि जिस rice लाइट के अंदर एलईडी लगी है उनको आपको एक साथ जोड़ लेना है और जिस rice लाइट के अंदर एलईडी नहीं लगी है उसको आपको अलग कर लेना है। लेकिन ये खोल के आपको देख लेना है, ऐसा नहीं है कि आपने बस यहाँ तक आगे आगे देख लिया, पता चले कि कुछ दूरी बाद एलईडी लगी है। क्योंकि अगर आपने एलईडी एलईडी वायर को इस तरीके से आपस में जोड़ दिया, जैसे कि यहाँ पे इसके अंदर एलईडी लगी है और इसके अंदर एलईडी लगी है, इसको अगर आप आपस में सप्लाई दे दोगे फ्रेंड गलत, तो यहाँ पे ये एलईडी हमारी जल के खराब हो जाएगी उसी टाइम। और अधिकतर लोग यही गलती करते हैं और फिर बाद में मुझे कमेंट करके बोलते हैं सर आपकी वजह से मेरी लाइट खराब होगी। वो अपनी गलती नहीं देखते कि भाई हमने गलत तरीके से यहाँ पे वायरिंग करी है तब ये जाके प्रॉब्लम आई है, वो सीधा ही ब्लेम करते हैं हमें। तो इसलिए फ्रेंड मैं आपको बोलता हूं कि आप जब भी किसी की इस टाइप की वीडियो देखते हो वायरिंग वाली, तो शुरू से एंड तक बिल्कुल ध्यान से देखा करो ताकि आपको अच्छे से सारी चीजें समझ में आ जाए। क्योंकि काफी सारे लोग क्या करते हैं कि वीडियो को काट काट के देखने लगते हैं, अरे ये तो मेरे को पता ही है चलो हटाओ इसको। तो इस तरीके से करोगे फ्रेंड तो कहीं ना कहीं फिर प्रॉब्लम आ जाएगी और फिर बाद में आप हमें ही दोष दोगे कि यार आपने गलत तरीके से बताया। तो इस तरीके से फ्रेंड मैंने सब कुछ आपको बता दिया ध्यान से और इस तरीके से आप ट्राई कर सकते हो। तो Umeed Karta Hu फ्रेंड कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।